एक पूरा सदरस्पताल में संचालित पोस्टमार्टम हाउस में पिछले देड़ सालों से पानी की ववस्था नहीं रहने के कारण पोस्टमार्टम में काम कर रहे कर्मियों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है कर्मियों को पानी के लिए धरोधर भटकना पड़ता है वहीं इसे लेकर कई बार प्रबंधक और सिविल सर्जन्ट से शिकायत के गई है लेगन इसके बावजूद भी पिछले 10 सालों से किसी प्रकार की विवस्था नहीं की गई है गौर तलब है कि सदर अस्पताल की लचर विवस्था को लेकर आए दिन मरीजों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है वहीं पोस्ट मार्टम हाउस में सुविधा नहीं होने के कारण मिर्तक के परिजनों को पोस्ट मार्टम के लिए काफी इंतजार करना पड़ता है और लोग वहां में दूसरा झाल आफेषोय में जब जमीं से पुरा अंदर पानी शूप गया ओसका पोरिंग नहीं हो पाया था पर्ण के कमी के कारव मुखलब सपर नहीं लेकिन काम तो तद्काली में वस्तारों लोग इधर से पानी ले आगे करते थे और अभी कनेक्शन भी कर दिया गया है अज पर्मानेट कनेक्शन सदर से स्वाइड कर दिया है जकता कि बोरिंग नहीं हो बोरिंग जोकि बहुत कि हम लोग जब से इसमें जोड़े हुएं कभी किसी तरह का पर्मेंट नहीं किया जाता है इसा तो नहीं है पर्मेंट आर्सोर्स कंपनी को जो हम उसको अला थार दे रहा है और एज़सी उसको पर्मेंट करती है और इसी खबर पर अधिक जनकारी के लिए हमारे समबाद दाता शीव कुमार पाठा का मारे साथ ओनलाइन पे मौजूद है शीव कुमार पोस्ट मार्टम हाउस में देड़ साल से पानी की समस्या देखे जा रही है क्या है ये पुरा मामला जी सर्, ये पुर्ट मार्टम 2016 से बना हुआ है और लगपागर डेड़ साल से वहाँ का बोरिंग फेल है और जहांकि पानी के समख्या है और पुर्ट मार्टम में जो भी गंदगी की हिया होता है या पुर्ट मार्टम होता है उसकी धुलाई धन पे नहीं हो जाता है जो वहां का बरकर बोल रहे थे कि बिल्कुल बर्बूत और गंडगी का अंबार लगा रहता है, धुला नहीं पाता है और इसके कारण लेकिन बार बार अधिकारी के बोलने के बाद भी आज तक वहां पानी की शुगदा नहीं दी गई है, जिसके लेकर लगातार समस्या बनी होस्पिटल अड्मिस्टेशन का क्या कहना है? अधिकारी डियम को भी और टीयस को भी लिट के देने के बाद भी इस पर कोई किसी तरह का कोई करवाई नहीं की गई जी बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जनकारी के लिए